पंडित जी, एक सवाल मेरे मन में अक्सर आता है। Ashok Chavan जो है, Ashok Chavan सत्य साई बाबा के परम भक्त है, शिरडी के साई बाबा के भी भक्त है। वो आध्यात्मिक जहां तक बातें हैं उसमें बहुत दिलचस्पी रखते हैं, लेकिन फिर भी उनका बर्ताव जब उनके तारे बहुत जोरदार होते हैं तब सही नहीं होता है। ऐसा क्यों? कुंडली में ऐसा क्या लिखा हुआ है?
मैंने अभी आपको बोला, लगन में इनके शुक्र स्वग्रही है, शुक्र के साथ में गुरु नीच हो जाता है, बुध के साथ में गुरु नीच हो जाता है।
जी।
ये दो जो योग हैं, ये दोनों योग खराब हैं इनकी कुंडली में, इसलिए इनको हर साल कम से कम सवा लाख मंत्रों का कष्ट निवारण उपाय करवाना, हर साल तीन साल लगातार करवाने से इस निवारण का फायदा होगा इनको। ऐसे व्यक्ति की कुंडली जिसका लगन में शुक-, शुक्र बैठा हुआ है, वो बहुत ही प्रबल कुंडली के दावेदार हैं। मैंने ही भविष्य भी किया था कि ये एक दिन मुख्यमंत्री बनेंगे और बने भी। और मित्रों, आज की परिस्थिति भी इनकी थोड़ी आज भी बदली हुई है।
पंडित जी, आज के ग्रह गोचर को देखकर अगर वो समझो जीत कर आए तो क्या केंद्रीय मंत्रिपरिषद में यानी मंत्रिमंडल में इन्हें स्थान मिलेगा या नहीं?
देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल में तो स्थान कहीं मिलने के योग दिखते ही नहीं है, क्योंकि वहां तो भारतीय जनता पार्टी अपनी सत्ता में कामयाब होगी।
दिखते नहीं है।
तो इसलिए कांग्रेस, हाँ, कांग्रेस की गुड बुक्स में आ जाएंगे कि भाई कांग्रेस को सत्तर से अस्सी सीटें मिली हैं, उसमें से एक अशोक शंकरराव चौहान है जिसके ऊपर सीबीआई की समस्याएं लगी हुई थी, या उनकी पत्नी अमिता चौहान है। डेफिनेटली ये फायदा तो होगा ही उनको। आगे आने वाले दिनों में कहीं भी अगर अल्पमत में सरकार आती है, कांग्रेस सरकार बनाती है, तो ये एक सीनियर लीडर हैं, इनका सबसे पहले नंबर आएगा।
जी जी जी, सबसे पहले नंबर आएगा।